हेलो दोस्तों, आज मैं भल्ला चाट बनाने जा रही हूँ। इसके लिए चाहिए धुली उड़द। मैंने पाँच छः घंटा इसे पानी में फुला ली हूँ साफ़ करके। अब इसे महीन पीसना है। मेरा पीस चुका, इसमें अदरक, हरी मिर्च डालकर फिर पीसूँगी। मैं मिक्सी में ही ज़्यादा चला ली कि दाल हल्का हो जाए। अब इसे निकाल लें। अब इसमें हींग, काली मिर्च, इसे मिला लें। मैंने मिक्सी में ही काफ़ी फेंटा है इसे। अब मैं नमक डालूँगी टेस्ट के अनुसार। ये फेंट चुका है। अब मैं पानी में चेक करूँगी। ये देखिए दाल ऊपर आ गया है। इसका मतलब पकौड़ी अच्छा बनेगा, सॉफ्ट बनेगा। मैं पहले से बना रही हूँ। अब आप देखिए कैसे मैं बनाऊँगी। इसके लिए सरसों का तेल गरम है। अब मैं पकौड़ी इस तरह से डालूँगी। आप मीडियम आंच पे बनाएं, तेज़ आंच पे ऊपर से जल जाएगा, नीचे कच्चा रहेगा। इसे बनाने में पाँच से सात मिनट लगता है। अब मैं एक बर्तन में पानी ली हूँ, उसमें नमक डाली, थोड़ा दही डालूँगी। अब इसे अच्छी तरह से मिला लें। जो मैं पकौड़ी बनाई हूँ उसको डालूँगी। मैंने सारा पकौड़ी डाल दी। अब इसे पाँच मिनट छोड़ दें।
इधर मैं दही को अच्छी तरह से फेंट रही हूँ। मिक्सी में ना चलाएं, नहीं तो वो पतला हो जाएगा पानी जैसा दही। मेरा पकौड़ी फूल चुका है। अब इसे हल्का हाथ हाथ से दाबेंगे। अब मैं इसे सर्व करने के लिए तैयार कर रही हूँ। इसमें दही डालूंगी फेंटा हुआ। अब इसमें भुना जीरा डालें। हल्का लाल मिर्च डालें, काला नमक डालें। अब मैं इसमें इमली की चटनी डालूंगी मीठी। अब मैं हरी चटनी डालूंगी, आम पुदीना की चटनी है। ये बनकर तैयार हो गया है। अगर चाहें तो आप प्याज भी डाल सकती हैं। सर्व करने के लिए ये तैयार है। इसे ताज़ा दही में रखें। Thank you.